हेलो फ्रेंड्स, मैं आपका दोस्त Chef DS Mehra. दोस्तों, जो मैंने आपके साथ पिछले बार जो वीडियो शेयर की हुई थी वो थी प्लेन cookies की रेसिपी में। उसको मैंने आपको बताया था कि आप एक cookies से कितने सारे आप cookies बना सकते हो, मतलब फ्लेवर वाइज में। आपको एक cookies की डो की रेसिपी बता दी थी। फिर मैंने बताया आपको फ्लेवर किस तरह से डालना चाहिए उसमें, ड्राई फ्रूट हो जाए, वॉलनट हो जाए, चोको चिप हो जाए, तो आप मतलब एक डो से कितने सारे आप फ्लेवर में cookies बना सकते हैं उसके बारे में बताया हुआ था। सो फ्रेंड्स, जो आज की जो मेरी रेसिपी है वो cookies के बारे में ही है। कई लोगों ने मुझसे पूछा हुआ था कि आपने एक cookies की रेसिपी बता दी, लेकिन हमें piping cookies की भी रेसिपी चाहिए, जो कि वो भी खाने में क्विकली बन जाती है, क्योंकि आपको पता ही है एक बार cookies का डो लगाने के बाद तो उससे ज़्यादा टाइम नहीं लगता पाइपिंग से उसे बनाने के लिए। सो फ्रेंड्स, जो आज की जो मेरी वीडियो है वो piping cookies के बारे में मैं आपको बताऊंगा इस piping cookies को किस तरह से बनाना चाहिए, क्या इसकी रेसिपीज होनी चाहिए, मेथड और किस तरह से इसकी बेकिंग होनी चाहिए। सो फ्रेंड्स, एक चीज़ मैं आपको और बता देता हूँ पहले कि जब भी आप cookies बनाते हो, आपने मान लो मिक्सचर तैयार कर लिया, जब मैं आपको बताता हूँ कि कोई भी आप फ्लेवर डाल देना तो पाइपिंग बैग में इतना सा ध्यान रखना, जब आप पाइपिंग बैग यूज़ करोगे या नोज़ल यूज़ करोगे तो उसमें ऐसा कोई प्रोडक्ट मत डालना जो कि फ्लेवर वाइज में जो कि आपके नोज़ल से ज़्यादा निकलने में दिक्कत हो। जैसे कहीं आप जीरा डाल दो तो आपको पता ही जीरा डालने समय कहीं दिक्कत हो जाती है, नोज़ल में कहीं वो अटक जाता है, तो जब हम उसमें पाइपिंग करते हैं तो उस तरीके से शेप नहीं आ पाती है। तो वहाँ पर ऐसा हो कि जीरा धनिया ऐसा कुछ यूज़ मत करना, मगर यूज़ भी करोगे तो हल्के से क्रस्ट में करना, जिससे कि आपकी जो cookies है उसका भी शेप ख़राब नहीं होता है। जब मैं आपको सॉल्टेड cookies के बारे में बताऊंगा तो आपको बताऊंगा इस, इन सब चीज़ों के बारे में। सो फ्रेंड्स, आज की जो मेरी रेसिपी है वो piping cookies के बारे में। सो बिना किसी टाइम वेस्ट के चलते हैं अपनी रेसिपी पर। सो फ्रेंड्स, जो आप इंग्रेडिएंट लोगे, सबसे पहले आपको लेना बटर जो कि एक किलो है, और आइसिंग शुगर लेनी है इसमें 600 ग्राम। सो फ्रेंड्स, इन दोनों को अच्छी तरह से मिक्स करना है। जब इस चीज़ को मिक्स होता है फ्रेंड्स, इस चीज़ का जो मेथड होता है, इस चीज़ को हम बोलते हैं क्रीमी या फिर क्रीमी बटर मेथड। ये मैंने आपको मेथड बताया कि जो आप मेथड यूज़ करते हो उसे हम बोलते हैं क्रीमी बटर मेथड, जो cookies की रेसिपी में यूज़ करते हो फ्रेंड्स। इस चीज़ को करीबन 10 से लेकर 15 मिनट तक इसे फेंटते रहना। जो बटर है वो थोड़ा सा क्रीमी होना स्टार्ट हो जाएगा। ये पहला मेथड था। दूसरे मेथड में फ्रेंड्स आपको डालना है इसमें मिल्क जो कि 250 ml है, और वनीला एसेंस डालना जो कि कुछ ही ड्रॉप होगा, यानी कि चार से लेकर पाँच ग्राम तक आप वनीला एसेंस भी यूज़ कर सकते हो। इस चीज़ का सेकंड प्रोसेस है। थर्ड प्रोसेस में फ्रेंड्स अपने जितने भी ड्राई इंग्रीडियंट होते हैं उस चीज़ को डालना आपने। अब मैं जो अपना फ्लावर होगा उसकी क्वांटिटी 1250 ग्राम होगा, बेकिंग पाउडर 20 ग्राम होगा, और फ्रेंड्स में जो कस्टर्ड पाउडर भी जाता है उसकी जो क्वान्टिटी होगी 80 ग्राम होगी। कॉर्नफ्लोर इसमें 150 ग्राम जाएगा। और फ्रेंड्स इसमें मिल्क पाउडर भी यूज़ करना है। मिल्क पाउडर से ऐसा होता है कि उसमें क्रिस्पीनेस और क्रस्ट का अच्छा टेस्ट आता है, इसलिए फ्रेंड्स मिल्क पाउडर इसमें डाला जाता है, वो करीबन 100 ग्राम होगा। तो इन सारे इंग्रीडियंट को एक साथ आप छान लेना या फिर मिक्स कर लेना। फिर फ्रेंड्स जैसे ही आपका जो आपने क्रीमी करके डो लगाया हुआ है cookies का, उस बैटर में आपको ये अपने ड्राई इंग्रीडियंट डाल देना है। फिर इसको अच्छी तरह से मिक्स होने देना फ्रेंड्स, करीबन 30 से 40 सेकंड लगेंगे तो आपका जो बैटर है वो रेडी हो गया है। अब आप उसी तरह से अपने पाइपिंग जो है किसी भी तरह का डिज़ाइन आप दे सकते हैं। आप डिज़ाइन देना चाहे, शेप देना चाहे, कोई भी अगर आप कुछ बनाना चाहे, साफ ट्रे में लेके आप अपने डिज़ाइनिंग देना, नोजल से स्टार्ट कर देना। आप कोई भी डिज़ाइन दे सकते हैं, स्टार दे दो, फ्लावर में दे दो, कई तरह के अपने जो cookies आते हैं प्लेन में आते हैं या फिर जो फ्लावर में आते हैं, लीफ में आते हैं, जो पत्ते के तौर पे होते हैं। मतलब आपका डिज़ाइन आपके चॉइस में रहता है कि किस तरह से आपको डिज़ाइन देना है।
फिर फ्रेंड्स उसकी बेकिंग करनी है। जो बेकिंग का जो टेम्परेचर होगा वो एक सौ पैंसठ से लेकर 170 के बीच में होगा। उसको करीबन 12 से लेकर 15 मिनट तक उसकी बेकिंग होगी। उसके बाद चाहे तो आप किसी भी तौर पे सर्व कर सकते हैं। ये तो थी दोस्तों प्लेन cookies की रेसिपी। अगर आप इसमें कोई भी फ्लेवर ऐड करना चाहें तो वो भी कर सकते हैं, लेकिन पाउडर फॉर्म पे करना, या फिर जब आप पाइपिंग मारने के बाद ऊपर पाइपिंग डालने के बाद उसके ऊपर से फ्लेवर के तौर पे ऊपर से कुछ भी छिड़क सकते हैं। लेकिन अगर आप अंदर यूज़ करोगे तो थोड़ा सा पाउडर फॉर्म में करना या फिर क्रस्ट में करना, सूजी के दानेदार में करना। नहीं तो ऐसा होगा कि जो आप पाइपिंग या फिर नोज़ल मारना स्टार्ट करोगे तो आपकी नोज़ल में कहीं पे अटक सकता है, उसकी जो शेप है वो ख़राब हो सकती है। सो ये कुछ छोटे छोटे से पॉइंट है जो कि हमें ध्यान में रखना बहुत ज़रूरी होते हैं। उसके बाद चाहे फ्रेंड्स आप कहीं भी तौर पे cookies की रेसिपी बना सकते हैं। ये तो मैं आपको बताता हूँ फ्रेंड्स जो cookies की रेसिपी होती है कई तरह के Homemade तरीके बताते हैं, लेकिन मैं आपको ये रेस्टोरेंट या फिर जो होटल्स में चलते हैं उस तरीके की रेसिपी बताता हूँ कि आपको जो है बल्क क्वान्टिटी बनाने में कोई दिक्कत ना हो। I hope friends ये आपको रेसिपी पसंद आई जो मैंने piping cookies के बारे में बताया हुआ। सो आप मुझे कमेंट में बता सकना कि आपको रेसिपी किस तरह से लगाते हो या फिर कौन सी आपने मेरी रेसिपी लगाई हुई है। फिर मिलूंगा मैं आपको किसी नई रेसिपी में। जय हिंद।